कक्षा दस्वी के सभी विद्यारती ध्यान दे जो आपका त्रेमार्शिक पेपर होने वाला है उसका समाजी विज्ञान का पेपर का आज में फुल सोलिशन आपके लेकर आया हूँ वो भी कोफी में आपको फुल सोलिशन यहाँ पर उपलब्द कराया जा रहा है तो जो वन्य जीव सुरक्षा दिनिया में वहाँ 1922 में पारित हुआ है 1804 की नागरिक सहिंता को किस नाम से जाना जाता है तो उसे जाना जाता है नेपोलियन सहिंता के नाम से इसका भी उप्सन एकदम एकदम राइट रहेगा राष्टवाद को चित्रों के माध्यम से दरसान वाला निमनल लिखित में से कौन है तो वहां है फ्रेंड्रिक सार्यू भारती सविधान में विश्यों की कितनी सूचिया दी गई है तो भारती सविधान में तीन विश्यों की सूचिया दी गई है ठीक है अस्वेत सक्ती आंदोलन किस वर्स में उब्रा जो अस्वेत सक्ती आंदोलन था वहां कौन से सत्र में या कौन से वर्स में उबरा तो वहां उबरा है 1906 चट में ठीक है कि इसके बाद है आपका किर्शी छेत्र निम्नलिखित में से संब्ले देखिए क्लसिक जो होती है वहां हमारी प्रात्मिक क्रिया के अंतरगत निर्जी वस्तू के बने होते हैं उन्हें क्या कहते हैं तो देखिए उन संसादनों को हम कहेंगे अजेव संसादन क्या कहेंगे अजेव जो सजी वस्तों के बने होते हैं उन्हें जेव और जो निर्जीव के बने हैं उन्हें अजेव चले दूसरा क्या कह रहा है मार्च 1919 में बंबई में एक रिक्तिस्तान का गठन किया तो खिलापत सम्मीति का गठन किया गया था ठीक है चले तीसरा क्या बोल रहा है बेल्जियम रिक्तिस्तान का एक छोटा सा दे से तो तीसरा जाएगा यूरोप का तीसरे में आपका यूरोप चले चोटा देखते हैं अर्थ व्यवस्ता का रिक्तिस्तान छेत्रों में विवाजन किया गया है तो अर्थ व्यवस्ता का तीन छेत्रों में विवाजन किया गया है प्रात्मिक दृत्यक और तृत्यक तो यहां पर तीन इसमें रिक्तिस्तान का सई आंसर रहेगा स्वा साहिता समू में सदस्यों की अधिक्तम संक्या कितनी होती है जो स्वा साहिता समू है उसमें अधिक्तम सदस्यों की जो संक्या रहेगी वहां रहेगी 20 अगला है रोलेट अधिनियम लागू हुआ तो जो रोलेट अधिनियम था वहाँ अप्रेल 1919 में लाग हुआ तो ये च्छटा है अप्रेल 1919 में तो ये थे आपके सभी रिक्त इस्तान इसका स्क्रीन सोट ले लिजेगा इस सारे आंसर है और प्रस्णा आपके सामने ही मैंने बता दिये है चलिए Question number 3 है इसमें है आपकी सही जोडी सही जोड़ी देख लेते हैं रियोडी जेनेरो प्रतिवी सम्मेलन उननीस सो भान में तो यहां कहां पर हुआ था देखिए एक सम्मेलन था प्रतिवी सम्मेलन जिसमें बहुत सारे देशों ने भाग लिया था ठीक है तो वहां है ब्राजिल में हुआ था कहा हुआता है यह ब्राजिल दूसरा जो है बक्सा टाइगर लिजर्व तो इसका आएगा आपका पच्छिम बंगाल वंदे मात्रम वंदे मात्रम के रचिता कौन है तो इसका जाएगा बक्किम चंद चटोप ध्याई तो यह तीसरा है संगी सासन व्यवस्ता संगी जो सासन व्यवस्ता है उसका एकदम राइट ओप्सन रहेगा आपका बेल्जियम को वहां पर यह विवस्ता की गई थी महिला साक्षरता दर जो हमारे देश में महिला साक्षरता दर है वहां चूवन परसेंट तो यह पांच होगा और बचा हुआ सेज जो रहेगा आपका रिजबारी जरू बेंक आप इं तो छे नंबर में इने भी देखते हैं लेटे राइट मिर्दा अधिकतर गहरी तता अमली होती है तो यह बात आपकी सत्ती है दूसरी आपकी यहां पर बात सत्ती यह भी होगी क्योंकि 1952 में नदी घाट परियोजना के कारण वन छेत्रों को साप करना पड़ता है तो सही ह अठारा सो पांच में फ्रांस में करांती हुई थी तो यह बात आपकी गलत है भारती संग की कही इकाईयों को बहुत कम अधिकार है जो भारती संग है उसकी बहुत सारी इकाईयों को बहुत कम अधिकार है तो यहां बात आपकी सत्ती है किर्शी जो है प्रात्मिक शेत्र के अंतर कता थी तो अभी हमने देखा था भी था यहाँ पर एक बारोर फिर से रिपीट आ गया है और 2011 की जो जन्गन्ना हुई उसके अनुसार पूरूसों में साक्षरता दर प्रतिसते तो यह बात गलत है 73 परसेन है ठीक है तो यह बात होगे आपकी असत्य कोस्चन नम्मर पांच में आपसे एक वाकी में या एक सब्द में उत्तर पूछे हैं तो नवीन जलोडत जो है उसका इस्थाई नाम क्या है जो नवीन जलोड मिट्टी बनी है उसका जो नाम है तो यहां पर हम लिखेंगे एक पहले का खादर तो उस मिट्टी का नाम क्या है खादर ठीक है यहां पर लिख भी देता हूं है आप अंत्माप एक स्कीन सोड़ लिजीगा एक वाक्की में उत्तर है ठीक है इनके यह आंसर है साइमन कमिशन भारत कब पहुचा तो 1928 में पहुचा तीसरा जो है दोजार ग्यारा की जनगन्ना के नुसार भारत में साक्षर्ता दर्ख कितनी थी तो 73 पर से शोथा देखते हैं भारत में इस्थानी साष्ण के लिए कितने लोग चुन जाते हैं तो मैंने लिख लिए यहां पर 36 लाक लोगों को चुना जाता है ठीक निजी छेत्र के एक उद्योग का नाम बताईए तो वहां है टिस्को और अन्तिम जो है आपका भारत में केंदरी सरकार की तरफ से करेंसी नोट कोन जारी करता है तो भारती रिजर्व भेंग यह अन्तिम आपका जाएगा भारती भारती रिजर्व भेंग गए इसकी दिन सोट के माध्यम से आप एक वाक्ति के उत्तर को आप अच्छे से कंप्लिट कर लीजेगा इसके बाद जो अगला कुस्चन है छे यहां से आपके दो-दो अंक के कुस्चन अंसर शिरू हो चुके हैं देखिए भारत में पाए जाने व वन क्या है और रक्षित वन किन राज्यों में है रूडिवाद से क्या अस्य है इसके अत्वा में है प्रेंड्रिक सार्यू कौन था प्रसने जुद्धा से उसमें कहरा है कि रोलेट एक्ट क्या था उसी के अत्वा में है बहिसकार से क्या अस्य है और ग्यार्वा प्रसने अधिकार क्या है गड़ बंदन सरकार से क्या अर्थ है ये सारे के सारे प्रसनापके एक्जाम पेपर में आने वाले हैं और समरूप समाज से क्या आज से हैं भारत में समाजिक विभाजन का क्या आधार है एफ्रो एफ्रो अमेरिकी कौन थे अमेरिकी समाज की कोई दो समाजि सम पारिवारी कानून क्या है सम प्रदाइक राजिनिती क्या है question number 15 में आपसे पुछा सेवा छेतर क्या है और अल्प भेरोजगारी किसे केते हैं question 16 में पुछा गया वस्तु भीनी में क्या है इसी के अत्वा में मुद्रा क्या है question 17 है जल दूरलपता क्या होती है और आ लवनी जल हमें कहां से प्राप्त होता है नवी करन योग्जी और आ नवी करन योग्जी संसाधन को इस पश्ट करना है बांगर और खादर बुम्रदाओं के बीच कोई तीन अंतर आपको यहां पर बताने हैं इसके बाद कोस्चे नम्मर ज असन का अर्थिस्पष्ट करना है संगी सव्यवस्ता कि महत पुन्न विसिष्ता है और संप्रदाइक्ता क्या है नारी वादी आंदोलन क्या है यहां मानों के लिए क्यों महत पुन्ने चान नम्मर में यहां से पेटन आपका 21 प्रस्न से शिरू हो गया है और वन पर्यावरण का एक महत पुर्णंगी इसकतन की स्पष्ट कीजिए और साथी साथ अंत प्रस्ण पुछा गया है अंतीम कि साइमन का पीजन पर टपनी और इसी के अत्वा में पुछा गया भारत के लोग रोलेट का विरोध क्यों करते थे यहने क्यों किया उन्होंने विरोध ठीक है तो इस तरह आज मैंने आपको समाजी विज्ञान यहां पर प्रस्ण उत्तर को भी समझाया और जो बहुवी कल्पी प्रस्ण से उनका फूल सोल्यूशन दिया इसी तरह के हिंदी संस्कृत बागी सारे सब्जेक्टों का आप देखना चाहते हैं तो लिंक डिस्कृशन मिल जाएगी या प्लेलिस्ट में जाकर आप देख सकते हैं